नीतीश कुमार ने भारतीय जनता पार्टी से संपर्क किया था या भारतीय जनता पार्टी ने नीतीश कुमार से संपर्क किया था साथ मिलकर के फिर से सरकार बनाने का, ये अभी भी भीतर खाने में है और यही दोनों बता सकते हैं। लेकिन असली बात यह है कि जिस तरह से हम लगातार आपको बता रहे थे और आपने देखा भी होगा कि हमने जब भी ये विश्लेषण किया है कि महागठबंधन वर्सेस एनडीए गठबंधन की लड़ाई अगर Bihar में होती है तो परिस्थितियाँ क्या रहेंगी, आंकड़ों के हिसाब से और सर्वे के हिसाब से भी हमने कई परिस्थितियों को आपके सामने रखा था। इसमें कई ऐसी सीटें थी जो फंस रही थी। कुल 40 सीटें Bihar में है जैसा कि आप सभी जानते हैं, और इन 40 सीटों में एक दर्जन से ज़्यादा ऐसी सीटें थी जिसको लेकर के ये कहा जा रहा था कि भारतीय जनता पार्टी और यहाँ तक कि नीतीश कुमार भी इस इन सीटों पर जीतने में कहीं ना कहीं मुश्किल का सामना करेंगे। आपको बता दें कि ये सब कुछ संभव तब हुआ था जब 2019 का अगर परिणाम देखें तो भारतीय जनता पार्टी के साथ रह करके नीतीश कुमार ने 17 में से 16 सीटें जीती थी। एक किशनगंज का सीट नीतीश कुमार हारे थे, जबकि महागठबंधन को सभी सीटों पे हराया गया था कांग्रेस के एक सीट किशनगंज को छोड़ करके। एक भी सीट नहीं जीत पाई थी राष्ट्रीय जनता दल, जो दावा करती है कि उसके पास 32-33 प्रतिशत वोट है। इन सारी बातों को लेकर के जो 40 सीटों का आकलन किया गया था और सर्वे लगातार कराई जा रही थी, उन सर्वे में लगभग एक दर्जन ऐसे सीट थे जो सीटें कहीं ना कहीं जनता दल यूनाइटेड के पास थे और जनता दल यूनाइटेड के पास वाली सीट जो है वो आप समझ लीजिए कि पूरी तरह से उस पर मामला फंसा हुआ था। इतना ही नहीं, इन सीटों पे जीतने के लिए तो मुश्किल थी ही, लड़ाई लड़ने के लिए भी जद्दोजहद करनी पड़ रही थी। आपको बता दें कि इस पूरी कहानी में जो सर्वे रिपोर्ट आ रहा था, उस सर्वे रिपोर्ट के आधार पर जहां एक तरफ बेचैनी भारतीय जनता पार्टी की बढ़ रही थी, तो वहीं नीतीश कुमार की भी बेचैनी कम नहीं थी। इन सभी सीटों पे, जिसमें कई सीटें जो है वो एनडीए गठबंधन के पास थी, जब से नीतीश कुमार एनडीए छोड़ करके आए थे तो उनकी 16 सीटों के साथ साथ उन्हें कांग्रेस की एक सीटें भी यानी 17 सीटें एनडीए से बाहर थी। Bihar की 40 सीटों में से 17 सीटों के बाहर होने के बाद भारतीय जनता पार्टी लगातार 40 का दावा कर रही थी और ये दावा उसका पूरा नहीं हो रहा था। इतना ही नहीं, इन सभी सीटों को लेकर के ये भी कहा जा रहा था कि जिन सीटों पे एनडीए के घटक दल हैं या एनडीए के दल हैं, खुद भारतीय जनता पार्टी है, वो सीटें भी कहीं ना कहीं फंसी हुई है। इन सारी बातों को लेकर के 2019 के लोकसभा चुनाव परिणाम के बाद यदि भारतीय जनता पार्टी को ये दोहराना था तो उनके लिए नीतीश कुमार जरूरी थे। भाजपा, जदयू और अन्य दलों को मिल करके 40 में से पिछली बार जो उनचालीस सीटें जीती थी, अब जबकि 2022 में नीतीश कुमार गठबंधन से बाहर हो गए थे, उसके बाद से सर्वे रिपोर्ट जो आ रहे थे, जिसकी जानकारी हम लगातार दे रहे थे, आपको याद होगा कि हमने पंचनामा सहित Bharat Live पर भी विशेष खबरों में और मिशन दो दो हज़ार चौबीस को लेकर के जो विश्लेषण किए थे, उस विश्लेषण में हमने कई सीटों पर बताया था जो जदयू के खाते में है, उन सीटों पर मुश्किलें पैदा हो सकती थी।
कई सी ऐसी सीटें हैं जिस पर 2019 में भी कड़ी टक्कर हुई थी। अब इस बार इन सीटों को जीतना भारतीय जनता पार्टी के लिए इसलिए ज़रूरी था कि कई ऐसी लड़ाइयाँ जो हैं वो पलट सकती हैं। देश के अलग अलग हिस्सों में भी लड़ाई थोड़ा कड़ा हो गया है। कई राज्यों में जहां नीतीश कुमार नहीं भी हैं, वहां भारतीय जनता पार्टी को लड़ाई सीधे कांग्रेस से लड़ना है। ऐसी स्थिति में नीतीश कुमार को उस गठबंधन से इस गठबंधन में लाना जरूरी था। Bihar की अगर सीटों की बात करें तो एक दर्जन सीटों में नवादा, वैशाली, वाल्मीकि नगर, झंझारपुर, गया, सुपौल, पूर्णिया, कटिहार, बांका, सीवान, नालंदा, जहानाबाद जैसी सीटें हैं जो कहीं ना कहीं निकलती हुई दिखाई दे रही थी जनता दल यूनाइटेड से। इनमें से जनता दल यूनाइटेड, लोक जनशक्ति पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के पास भी सीटें हैं। इन सभी सीटों पर जो रिपोर्ट आ रहे थे वो भारतीय जनता पार्टी को परेशान कर रहे थे। ऐसी स्थिति में नीतीश कुमार को साथ लाना बहुत ही ज़रूरी महसूस हो रहा था भारतीय जनता पार्टी को। दोनों के म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से जो असली बात भीतर खाने में दोनों के एक साथ आने की थी वो ये थी कि दोनों ही चाहते हैं कि लोकसभा चुनाव में एक बार फिर से वो क्लीन स्वीप करें। भाजपा का इन एक दर्जन सीटों पर पेंच फंसा हुआ था जो सर्वे रिपोर्ट के आधार पर सामने आ रहा था। उसके बाद नीतीश के बिना मुश्किल था इस मिशन 2024 को क्लीन स्वीप करना। इसके लिए कहीं ना कहीं नीतीश कुमार को लाना जरूरी था। और आज आपने देखा कि किस तरह से एक नई सरकार ने कल शपथ ग्रहण किया, जिसमें भारतीय जनता पार्टी सहित नीतीश कुमार एक नई सरकार को लेकर के अब आगे बढ़ेंगे। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।